भूख लगी ओनलाइन महेंगा ओडर देके परिशान हो तो आजाओ फूड टैंगो पे जहां से आप मुम्रा के सारे रेस्टूरेंट सारे धाबे सबकी फूड ओनलाइन ओडर कर सकते हो वो भी और उसे सस्ते प्राइस में वाव सर्फ इतना ही नहीं आपको मिलेंगे फ्री ह और आपके फैमिली को वाटापक जाने का मौका और फेर साड़े ओफर्स क्या बात है तो आज ही प्ले स्टूर से फूड टैंगो आप डाउनलोड करें ओडर दे अपनी टाइम और पैसा दोनों बचाए ओडर एट फूड टैंगो नाउ परिक्षा देने आई छात्रा पर जानलेवा हमला किया गया है पुलिस ने आरूपी को ग्रफतार किया है बता जारे कि घटना साथ दिसंबर की है सीसी टीवी में कैद ये पूरी वार्दात हो गई है नवी मुंबई के नेरूल में परिक्षा देने आई छात्रा पर बीयर की बोतल से जानलेवा हमला किया जाने का मामला सामने आया है इस मामले में पुलिस ने एक आरूपी को ग्रफतार किया है खबरों के अनुसार नवी मुंबई के एरूली की रहने वाली छात्रा नेरूल के एक कॉलेज में परिक्षा देने आई थी और इसी दोरान वो अपनी सहेली के साथ कॉलेज के पास बस स्टॉप पर खड़ी थी इसी दोरान आरूपी अचानक से बीयर की बोतल तोड़ कर चात्रा पर जानलेवा हमला कर दिया जिसके बाद पास के कुछ लोग जब मदद करने के लिए आये तो उक्ट आरूपी लोगों को देख कर वहां से फरार हो गया जिसके बाद चश्मदीदों ने पुलिस को इस घटना की सूचना दी और घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटना अस्थल पर पहुंची और घायल छात्रा को इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल कराये गया आरूपी को गिरफ्तार कर लिया गया है जब पुलिस ने घटना अस्थल पर लगे सभी कैमरे को खंगाला और आरूपी को पकड़ा गया और उससे पूश्टाच की जा रही है कि आखिर उसने छात्रा पर हमला क्यों किया है